हेलो एवरीवन, इस वीडियो में अपने बनाए हुए कुछ ब्लाउज़ की डिज़ाइन आपके साथ शेयर करूँगी। तो यहाँ पर टू पैटर्न पर मैंने sabyasachi blouse बनाया है। Princess cut, three piece princess cut, four tucks और katori blouse भी बनाया है। सारी ब्लाउज़ की डिज़ाइन आपको इस वीडियो में मिल जाएगी और इसकी फुल कटिंग और स्टिचिंग की वीडियो चैनल पर अपलोड है, जहाँ से आप इसकी फुल कटिंग और स्टिचिंग देख सकते हैं। फर्स्ट ब्लाउज़ को मैंने यहाँ पर सब्यसाची पैटर्न पर बनाया है डीप नेक के साथ और राउंड बेल्ट भी बनाई है। स्लीव की लेंथ रखी है सेवन इंच। नेक को छोटा करने के लिए देखिए सेंटर पर मैंने स्टिप भी लगाई है। ये ब्लाउज़ बैक ओपन पर है और बैक पर भी मैंने लेस से नेक को कंप्लीट किया है। पहनने के बाद इसका फ्रंट साइड और ये है बैक साइड। इस ब्लाउज़ को मैंने थ्री पीस प्रिंसेस कट पर बनाया है। बेल्ट पर डोरी पाइपिंग और फ्रंट से ओपन है। यहाँ पर कर्व वी शेप ड्रॉ किया है और नेक को मैंने डोरी पाइपिंग पर कंप्लीट किया है। स्लीव को भी डिज़ाइनर बनाई है। बैक साइड पर कर्व वी शेप बनाया है और यहाँ पर भी मैंने डोरी पाइपिंग का ही यूज़ किया है। यह है ब्लाउज़ का फ्रंट साइड, यह है बैक साइड। इस ब्लाउज़ को वन मैंने यहाँ पर वन पीस प्रिंसेस कट पर बनाया है पोटली बटन के साथ। फाइव कॉर्नर शेप ड्रॉ किया है फ्रंट पर। स्लीव को भी डिज़ाइनर बनाया है। स्लीव राउंड पर डोरी पाइप देखिए यहाँ पर मैंने पोटली बटन का यूज़ किया है। ये है बैक का साइड। पूरे ही ब्लाउज़ पर मैंने डोर यहाँ पर पोटली बटन का यूज़ किया है, आप देख सकते हैं। तो पहनने के बाद ये है ब्लाउज़ का फ्रंट साइड और ये है बैक का साइड। इस ब्लाउज़ को sabyasachi पैटर्न पर बनाया है, ये अलग तरीके का पैटर्न है। तो बहुत ही आसान तरीके से इसे मैंने कटिंग और स्टिच करना भी दिखाया है। यह है बैक साइड। बैक साइड पर मैंने राउंड नेक और ये ब्लाउज़ बैक ओपन पर रहेगा। फ्रंट साइड से इसका ये लुक है और ये है बैक का लुक। इस ब्लाउज़ को मैंने katori blouse पर बनाया है। फ्रंट से ओपन है राउंड नेक के साथ। स्लीव पर भी देखिए यहाँ पर लेस से डिज़ाइन बनाई है। बैक साइड पर राउंड नेक और इसी लेस को मैंने यहाँ पर देखिए स्लीव राउंड पर लगाया है आमने सामने रखते हुए। ब्लाउज़ का फ्रंट लुक और ये है बैक लुक। इस ब्लाउज़ को फोर टक्स ब्लाउज़ बनाया है, फोर टक्स पर बनाया है। सिंपल ब्लाउज़ है विदाउट बेल्ट। बैक साइड पर बैक नेक डिज़ाइन भी बनाई है कट वर्क के साथ। कट वर्क और समोसा लेस से मैंने इस ब्लाउज़ को कंप्लीट किया है। फ्रंट साइड से ये ब्लाउज़ इस तरीके से दिखेगा और ये है बैक का साइड।
इस ब्लाउज़ को shoulder to waist V deep neck पर कंप्लीट किया है राउंड बेल्ट के साथ और पूरे ही ब्लाउज़ पर मैंने डोरी पाइपिंग का यूज़ किया है स्लीव राउंड पर भी। स्लीव की लेंथ को मैंने यहाँ पर सेवन इंची रखा है, आप चाहें तो छोटी या बड़ी स्लीव भी लगा सकते हैं। बैक ओपन पर ही ये ब्लाउज़ और यहाँ पर कर्व वी शेप ड्रॉ करते हुए नेक पर मैंने डोरी पाइपिंग का यूज़ किया है और वेस्ट पर भी। फ्रंट साइड से ये ब्लाउज इस तरीके का है और ये है बैक लुक। इस ब्लाउज़ को थ्री पीस प्रिंसेस कट पर बनाया है राउंड बेल्ट के साथ। फ्रंट से ऊपर रखते हुए राउंड नेक भी यहाँ पर बनाया है। ये स्लीवलेस ब्लाउज़ है और पूरे ही ब्लाउज़ पर मैंने देखिए इसे बॉर्डर लेस पर कंप्लीट किया है। यह है बैक का साइड। बैक साइड से भी यहाँ पर राउंड नेक दिया है और इस पूरे ही ब्लाउज़ को मैंने विदाउट पेपर पेस्टिंग पर कंप्लीट किया है। यह है ब्लाउज़ का फ्रंट साइड और ये है बैक साइड। तो इसमें से आपको जो भी blousedesign पसंद आए चैनल को ज़रूर विजिट करें, वहाँ पर आपको इसकी फुल कटिंग और स्टिचिंग मिल जाएगी और इसे आप बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.